आज हम बात करेंगे रंगों के बारे में। रंगों को हम मूलतः दो वर्गों में बांट सकते हैं। ये है प्राथमिक प्राइमरी और द्वितीयक सेकेंडरी। प्राइमरी कलर्स वे रंग हैं जिन्हें हम दूसरे रंगों की मदद से नहीं बना सकते हैं। ये रंग है लाल, पीला और नीला। ये तीन रंग बेस या फाउंडेशन रंग है जो कि किसी भी रंग को मिलाकर नहीं बनाए जा सकते, परंतु इन तीन रंगों के माध्यम से हम नाना प्रकार के रंगों को बना सकते हैं। सेकेंडरी कलर्स। अब सेकेंडरी कलर्स क्या होते हैं? किसी भी दो प्राइमरी कलर्स को समान मात्रा में मिलाने से जो नया तीसरा रंग बनता है उसे सेकेंडरी कलर कहते हैं। तीन प्राइमरी कलर्स को समान मात्रा में मिलाने से तीन कॉम्बिनेशंस होते हैं, जिससे तीन नए सेकेंडरी कलर्स बनते हैं। तो लाल और पीला रंग को अगर हम मिलाते हैं तो हमें नारंगी केसरी रंग मिलता है। इसे हम इंग्लिश में ऑरेंज कलर कहते हैं। इसी तरह अगर हम नीला और पीले रंग को मिलाएँगे तो हमें हरा रंग मिलेगा और इसे हम हिंदी में ग्रीन कलर कहते हैं। इसी तरह तीसरा कॉम्बिनेशन है लाल और नीले रंग का। अगर हम लाल रंग को नीले रंग के साथ मिला देंगे तो हमें बैंगनी रंग मिलेगा, जिसको हम अंग्रेज़ी में वायलेट कलर कहते हैं। तो चलिए अब रंगों के नामों के बारे में भी जानते हैं। पहला रंग है लाल, जिसे हम अंग्रेज़ी में रेड कलर कहते हैं। लाल रंग की चीज़ें हैं लाल टमाटर, लाल गुलाब का फूल, लाल चेरी और लाल सेब। इसी तरह अगला रंग है पीला, जिसे अंग्रेज़ी में येलो कलर कहते हैं। पीले रंग की चीज़ें हैं जैसे पीले रंग का केले का छिलका होता है, पीले रंग का अनानास होता है, पीले ही रंग का सूरज जी होते हैं, सूर्यदेव, और पीले रंग का हमारे नींबू का छिलका होता है। तो अब बच्चों, जब भी आपको कहीं पीला रंग दिखे तो उसको पहचान कर हरा। अगला रंग है हरा, जिसे हम अंग्रेज़ी में ग्रीन कलर बोलते हैं। तो ग्रीन कलर की, हरे रंग की जो चीज़ें हैं वो है हरे रंग का पत्ता। पेड़ों के जो पत्ते होते हैं वो हरे रंग के होते हैं। मेंढक जो होता है वो भी हरे रंग का होता है। हरी हरी घास होती है और इसी तरीके से हरे रंग की हरी मिर्च होती है। अगला रंग है नीला, जिसे हम अंग्रेजी में ब्लू कलर बोलते हैं। तो चलिए ब्लू कलर्स की नीले रंग की चीज़ें देखते हैं। तो हमारे पास है नीला नीला आसमान। आकाश आसमान का रंग नीला होता है। नीले रंग का गुब्बारा है, नीले रंग के कपड़े हैं और नीले ही रंग की ब्लू व्हेल है। तो अब रंगों को पहचानना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा।
अगला रंग है भूरा। भूरे को हम अंग्रेजी में ब्राउन कलर बोलते हैं। भूरे रंग की चीज़ें हैं, भूरे रंग की चॉकलेट जो हम बच्चों को बहुत पसंद आती है। बालू, भालू जो होता है वो भी भूरे रंग का होता है। पेड़ की जो टहनी और शाखाएँ होती है वो भी भूरे रंग की होती है। और इसी तरह सब बच्चों का फेवरेट पोटैटो आलू जो होता है वो भी भूरे रंग का होता है। अगला रंग है नारंगी, जिसे हम अंग्रेज़ी में ऑरेंज कलर बोलते हैं। तो चलिए देखते हैं नारंगी रंग की चीज़ें। सीताफल सीताफल का जो रंग होता है वो भी नारंगी होता है। इसी तरह खरगोश का जो पसंदीदा सब्जी होती है गाजर, उसका रंग भी नारंगी होता है। संतरे का कलर भी नारंगी होता है और इसमें दी गई जो ये टोपी है उसका कलर भी नारंगी है। अगला रंग है सफ़ेद। सफ़ेद रंग की चीज़ें, जिसको हम सफ़ेद रंग को हम इंग्लिश में वाइट कलर बोलते हैं। सफ़ेद रंग में चाँद जो है हमारा वो सफ़ेद रंग का होता है। इसी तरह दूध का जो रंग है वो भी सफ़ेद है। हमारे बालों का रंग भी बुढ़ापे में सफ़ेद हो जाता है और जिस कागज़ पे हम लिखते हैं वो ज़्यादातर सफ़ेद ही होता है। अगला रंग है काला, जिसको हम अंग्रेज़ी में ब्लैक कलर बोलते हैं। तो काले रंग की चीज़ें हैं। हमारे जो बाल होते हैं वो ज़्यादातर काले रंग के होते हैं। इसी तरह जिस पेंसिल से आप लिखते हैं उसकी जो लिड होती है वो भी काले रंग की होती है। इसमें दिया गया टेलीफोन भी काले रंग का है और जो हमारा ज़ीब्रा है उसके ऊपर जो धारियाँ लगी हुई है वो भी काले रंग से है। तो काला रंग की जो भी चीज़ें आपको मिले तो अपने घर में उसको पहचानिएगा। अगला रंग है गुलाबी, जिसको हम अंग्रेज़ी में पिंक कलर बोलते हैं। तो गुलाबी रंग की चीज़ें हैं। गुलाबी रंग का गुलाब का फूल होता है, इसी तरह गुलाबी रंग की सैंडल होती है, गुलाबी रंग के कपड़े होते हैं और गुलाबी रंग का रंग होता है, कलर्स होते हैं। ज़्यादातर लड़कियों को ये रंग बहुत पसंद आता है। बैंगनी बैंगनी रंग जो होता है उसको इंग्लिश में हम पर्पल कलर बोलते हैं। तो चलिए बैंगनी रंग की चीज़ें देखते हैं। बैंगन एक जो सब्जी होती है उसका कलर बैंगनी होता है। ऐसे ही ब्लूबेरीज का जो कलर होता है वो भी बैंगनी होता है। इसकी तरह इसमें जो दो कप दिया गया है उसका कलर भी बैंगनी है और जो ये कार है इस कार का कलर भी बैंगनी है। तो बैंगनी कलर की जब भी चीज़ें मिलेंगी तो आपको उसको आइडेंटिफाई पहचानना है। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा।